Hello friends, welcome to student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। teaching aptitude के 10 MCQ questions everyday discuss कर रहा हूं आपके साथ। ये पार्ट 11 है, अदर पार्ट भी आप देख सकते हैं। सर्च करना है student pedia MCQ questions, वो आपको आ जाएगा सर्च लिस्ट पे। बात करें यहाँ पर 101 क्वेश्चन की, तो बोला गया है फ्रॉम योर व्यू पॉइंट, यहाँ पर वर्ड जो है आपका यहाँ पर मिस्टेक है, विच जो है होना चाहिए, यहाँ पर हुज लिखा हुआ है तो विच यहाँ पर होगा, ठीक है। Which development is the most important among the students. फिर कुछ आपको यहाँ पर जो है ऑप्शंस दे दिए गए हैं, चूज करना है आपको, बताना है आपके मुताबिक यहाँ पर डेवलपमेंट जो है वो सबसे ज़रूरी कौन सी डेवलपमेंट है यहाँ पर स्टूडेंट्स में। ऑप्शन ए दे बोला गया है dedication towards the work, option B बोला गया है सेल्फ कॉन्फिडेंस, ऑप्शन सी बोला गया है द इंपॉर्टेंट ऑफ लेबर, और जो है ऑप्शन डी देखें तो बोला गया है एफिशिएंटी फॉर रिलीजन। क्या होगा यहाँ पर, कौन सा सही है? तो सबसे पहले जो है यहाँ पर हम जो ऑप्शन कट करें तो यहाँ पर ये डी नहीं होने वाला, रिलीजन से यहाँ में लेना देना नहीं, लेबरर जो है वर्क से कुछ नहीं होता। साथ में बता दें डेडिकेशन टुवर्ड द वर्क ये सही साउंड कर रहा है, पर बता दूं सेल्फ कॉन्फिडेंस यहाँ पर सही होने वाला है, याद रखें। सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है डेवलपमेंट करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, तभी जो है वो कॉन्फिडेंट रहते हैं सब चीज़ में, तो आप ये बात याद रखेंगे। 102 की देखें, यहाँ पर बोला गया which method will be more efficient to generate an interest among the student for the sport games. अब देखिए यहाँ पर जो है अगर देखे जाए तो यहाँ सबसे इफेक्टिव कौन से ऑप्शंस आपको बोल दिए गए हैं जिससे आप यहाँ पर जनरेट कर सकते हैं इंटरेस्ट स्टूडेंट का स्पोर्ट के प्रति। तो आपको यहाँ पर ऑप्शन देखना है, ऑप्शन बताइए कौन सा है। Showing them big league, league matches, आप मैचेस दिखाएंगे उन्हें, और giving new sport gear to students, आप जो है नए नए टूल्स या कुछ भी आप दे सकते हैं इन्हें, तो उससे बढ़ेगा। या telling student that sport and the game are important as studies, आप उन्हें बताएंगे स्टडीज़ कितने इंपॉर्टेंट है। Playing yourself in the playground along with the children, interest कैसे बढ़ेगा जब तक आप नहीं खेलेंगे उनके साथ, उनका इंटरेस्ट नहीं बढ़ने वाला, आपको याद रखनी है बात, तो आप उनके साथ खेलेंगे। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट है। 103 देखते हैं, nowadays the teacher does not enjoy such respect as was in giving in during the early times, the reason for this is that, आपको बोला गया है यहाँ पर जो पहले जो रिस्पेक्ट मिलती थी टीचर्स को, आज ऐसा रिस्पेक्ट नहीं मिल रहा है, क्या इसके रीजन से आपको बताने हैं। बोला गया है teachers take up the tuition work, फिर बोला गया है the character of the teacher is not the same as it was during the early time. फिर ऑप्शन सी देखे बोला गया है teacher do not do their duties with the dedication. आपको क्या लगता है टीचर्स में क्या कमी आ रही है इस टाइम पे? तो बता दो सारे यहाँ पर जो है बातें सही है, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होने वाला है, इसलिए जो है रिस्पेक्ट थोड़ी कम हुई है और ये खुद भी आप गौर कर सकते हैं। पहले पुराने ज़माने में जो है बात करें यहाँ 80 साल या 50 साल पहले तो काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट हुआ करता था टीचर्स का एज़ कंपेयर टू नाउ। और तो यहाँ पर जो है आप, आप रीजन्स आप जान ही रहे हैं, यहाँ पर डिस्कस कर लिया मैंने। और 104 क्वेश्चन को देखते हैं, बोला गया है nowadays student do not have a zeal to study, zeal का यहाँ पर आप रिलेट कर सकते हैं डेडिकेशन को। The reason for this is that, फिर एग्जाम ऑप्शंस आपको दे दिए गया क्यों आप जो है स्टूडेंट का डेडिकेशन ज़्यादा नहीं रहता स्टडी के टुवर्ड।
बोला गया है they are unable to get enough motivation to study, they feel that the future will not be in bright even after they complete their studies, they do not get an conducive environment for pursuing their study, they opine that there is no need to study with special dedication. कौन से करेक्ट होंगे आपके हिसाब से? ऑप्शंस आपने देख लिए, बताइए। डेडिकेशन जो पहले पढ़ा जाता था स्टूडेंट जैसा पढ़ते थे डेडिकेट होके, अब नहीं ऐसा देखने को मिलता, इसका रीज़न क्या है? तो बता दूँ ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट है। उन्हें जो है यहाँ पर ब्राइट फ्यूचर नहीं दिखती इसलिए नहीं पढ़ते। लेटेस्ट जो है सर्वे भी कंडक्ट कराई गई थी, उसके में जो है यही बात पता चली है कि यहाँ पर कंप्लीट करने के बाद क्या फ्यूचर रहेगा। काफ़ी लोग कंफ्यूज हो, हो रहे हैं, इसलिए सही से डेडिकेशन जो होता है वो नहीं आ रहा स्टडी में। यहाँ बोला गया है नॉट इस विद्यालय, अब विद्यालय कौन सी है आपको बतानी यहाँ पर क्या है, तो वो फॉर रूरल चिल्ड्रन है, ओनली फॉर अर्बन चिल्ड्रन है, for the intelligent students of both the rural and urban area, और फिर बोला गया है for those children who are willing to become a soldiers. बताइए यहाँ पर ऑप्शंस देखिए, कोई भी डायरेक्टली यहाँ पर रिलेटेड नहीं है, तो आपको चिल्ड्रन सिर्फ विद्यालय में जाते हैं, रूरल गांव के बच्चे, शहरी बच्चे, या यहाँ पर जो है सोल्जर जिन्हें बनना होता है वो जाते हैं। तो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही लग रहा है, यहाँ पर ऑप्शन सी कर लेंगे क्योंकि यहाँ पर जो है अदर्स ऑप्शन सूट नहीं कर रहे, सूटेबल नहीं है, इसलिए ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा। 106 की देखें तो बोला गया the best method to evaluate the achievement of student in the in the, फिर आपको ऑप्शन दे दिया गया है। जो यहाँ पर होता है बेस्ट मेथड कौन सा है इवेल्युएट करने का अचीवमेंट, जैसे टेस्ट करने का स्टूडेंट्स को, तो यहाँ पर जो है ऑप्शंस आपको बता दिए गए हैं। एनुअल एग्जामिनेशन साल में एक एग्जामिनेशन, बाई एनुअल एग्जामिनेशन साल में दो एग्जामिनेशन, क्वार्टरली एग्जामिनेशन यहाँ पर साल में चार एग्जामिनेशन, या मंथली एग्जामिनेशन कौन सा आपके हिसाब से होगा। तो लेटेस्ट में देखिए यहाँ जो है मंथली एग्जामिनेशन को माना गया है बेस्ट है, इसी से जो है इवेल्युएट कर सकते हैं और बेस्ट मेथड है ये, तो आपको ये भी याद रखनी है। 107 की बात करें, बोला गया who from among the following had state stated motivation is the art of generating interest in the mind of the student. अब इनमें से कौन से आपको जो है यहाँ पर देखने हैं, और यहाँ आपको ऑप्शंस बोला है उसने कि मोटिवेशन जो है वो आर्ट ऑफ जनरेटिंग इंटरेस्ट है in the mind of student. किसने बोला था? थॉमस ने यहाँ पर बोला है ये, ठीक है। तो आपको ये बातें याद रखनी है। थॉमसन जो है उनका ये कहना है कि जब तक हम मोटिवेशन जो है, मोटिवेशन जो है वो आर्ट है, जनरेट करता है जो interest in the mind of student पढ़ाई के प्रति। 108 देखिए बोला गया है in order to teach a subject it will be best for the teacher to, अब जो सब्जेक्ट आप पढ़ा रहे हैं उसके लिए बेस्ट क्या है, deem its knowledge and the teach students, explain in the steps, associate it with the reality of life and teach his student, teach it as if we are giving some sermons. तो बताइए कौन सा यहाँ पर ऑप्शन होने वाला है। ऑप्शन सी बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट होगा। जब तक आप जो पढ़ा रहे हो उसे रियल, रियल लाइफ से जो है रियलिटी से कनेक्ट नहीं करेंगे तब तक वो अच्छे से समझ में नहीं आने वाली है, और काफ़ी ज़रूरी होता है कि आप रियल लाइफ से उसे कनेक्ट करें।
देखा जाए 109 क्वेश्चन को बोला गया है nowadays educated people are largely unemployed, what is the reason for this phenomena in your opinion. आपके हिसाब से क्या रीजन है? अगर देखे जाए तो अनएम्प्लॉयमेंट काफ़ी ज़्यादा है और मोस्ट ऑफ देम यहाँ पर जो है आपको बता दूँ एजुकेटेड है, ठीक है। ये काफ़ी यहाँ पर जाना ज़रूरी है क्या इसका रीजन। तो आपसे पूछा गया है, कुछ ऑप्शन बता दिए गए हैं कौन सा सही होगा। ऑप्शन ए देखिए बोला गया है falling of educational standard, B बोला गया है spreading of educational far and wide, option C बोला गया है एजुकेशन विदाउट प्रिंसिपल, फिर बोला गया है एजुकेशन विदाउट ऑब्जेक्टिव। यहाँ पर आइडियलिस्टिक आपको यहाँ पर अप्रोच अपनाना है और बता दूँ रियलिटी में ऐसे जो है नहीं है, फिर भी जो है यहाँ पर बता दूँ एजुकेशन विदाउट ऑब्जेक्टिव अगर आप करते हैं तो यहाँ पर जो है आपको जॉब नहीं मिल पाएंगे या जॉब आप नहीं ले सकते। तो ऑब्जेक्टिव जान लेना काफ़ी ज़रूरी है। और रियलिटी में बतलाऊँ तो जॉब की कमी है, फिर भी हमें यहाँ आंसर करना है एज ऑप्शन, तो यहाँ पर एजुकेशन विदाउट ऑब्जेक्टिव यहाँ पर करेक्ट होने वाला है। 110 की देखें तो बोला गया है the special feature of meaningful examination is the following. फिर स्पेशल फीचर जो है मीनिंगफुल एग्जामिनेशन का वो क्या है, फिर ऑप्शन आपसे पूछे गए हैं, आपको करेक्ट चूज करना है। All the student get through this examination with good marks, students will get more marks than they had hoped for. और यहाँ पर ऑप्शन सी देखिए बोला गया this examination will be able to differentiate capable student from the incapable ones, students will not be fear this type of examination. कौन सा यहाँ पर स्पेशल फीचर है एग्जामिनेशन का, तो देखिए यहाँ पर जो है बिल्कुल ऑप्शन यहाँ पर सी करेक्ट होने वाला है। This examination should be able to differentiate capable student from the incapable ones, ये जो है करेक्ट होने वाला है। याद करें आप यहाँ पर अगर आप देखें तो एग्जामिनेशन होता है तो उसमें हमें पता चल जाता है कौन बच्चे कितने तेज़ है, कौन बच्चे यहाँ पर सही से नहीं पढ़ने वाले। तो यहाँ पर जो है ये 10 क्वेश्चन हो गए, नेक्स्ट 10 क्वेश्चन डिस्कस करूँगा पार्ट 12 में, तो चैनल के साथ बने रहिएगा। Thanks for watching, best of luck.